क्यारे विद्धियार्थियों साथियों आज हम बात करेंगे जेरमी बेन्थम एक महान सुधारक के रूप में हम जेरमी बेन्थम के पर यह वीडियों क्यों बना रहे हैं इसलिए कि विशेशकर एक्जामी प्रसंद पूछ लिया जाता है कि क्या जेरमी बेन्थम मौलिक रूप में एक राजनितिक दार्शनिक थे या एक महान सुधारक तो सचा यह है कि जेरमी बेन्थम एक मौलिक रूप में राजनिक नहीं थे बलकि एक महान सुधारक थे जिन्होंने वास्पिक रूप में सासन बेवस्ता, दंड बेवस्ता, न्याय बेवस्ता, कानून बेवस्ता इसलिके साथ में आर्थिक छेत्र में और सिख्छा के छेत्र में शुधारों की बातें की थी आर्थात इन्होंने सामाजिक आर्थिक राजनितिक कानोने छेत्र में जिन परिवर्तनों की बात की थी आज आधोनिक विश्वे में किसी ने किसी रूप में सभी राशर राज्यों के द्वारा उनके सुझाओं को शविकार किया जा रहा है इसलिए ये कहा जा सकता है कि जेर्यमी बेंथम एक महान समाद सुधारक थे एक महान कानोनी सुधारक थे इसे के साथ में एक महान शैक्षिक जगत में भी महान शुधारक थे यह वाका आपको इस हमें रखनी है आता है आप इससे क्या समझें इसका भावार्थ यह है कि जेरवी बेंथम एक मोलिक रूप में राजनतिक दार्शनिक नहीं थे बलकि एक महान सुधारक थे यह एक्जाम की दरश्टी से बहुत महत प्रशन है चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले तो आप ध्या क्या कैटली क्या करें जेर्यमी बेंथम की कि की जैरमी बेंथम का उप्योगत आवाद नोट करें आप यह प्रधान तहर एक सुधारवाधी विचारधारा है बैन्थम को राजनितिक दार्शनिक की अपिछ्छा समाद सुधारत मानना उप्युक्त होगा कौन करें क्या करें कि यह एक सुधारवाधी विचारधारा है कौन सी बैन्थम को राजनितिक दार्शनिक की अपिछ्छा समाद सुधारत मानना उप्युक्त होगा तो कहने का भावारत यह है कि वास्तिक ग्रूप में जैरमी विच्थम एक राज दार्शनिक की अपिछ्छा एक समाद सुधारत थे जैसा की करें यह वाद हम आपको पहले बता चुके हैं इसका भावारत यह होगा कि जैरमी विच्थम एक राज दार्शनिक के बजाए एक समाद सुधारत थे क्या थे एक समाद सुधारत थे यह वात आपको ध्यान में रखनी है चलिए अब हम जैरमी वियंथम को एक महान सुधार क्यों कहा जाता है इस बात को समझने के लिए हम इसकी व्याख्या छै दिन्दों के अधार पर करेंगे हमने पूरा प्रियास किया है कि जैरमी वियंथम ने जिनजिन छेत्रों में सुधारत यहा को फिरीं सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब वर्षक प्रियास होगा कि शंकुन लुप में राजनिती विज्यान के बारे में जितने भी आवदहरनाएं हैं या मैं ये कहूं कि राजनिती विज्यान से सम्मंदित जितने भी प्रियास हैं उन सभी के बारे में मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा बतनाने का प्रियास कर करेंगे इसके लिए एक बात पूर्धान रखेंगे चाहे हम किसी भी विचार की बात कर रहे हों अगर आप एक विचार को समगर रूप में समझना चाहते हैं तो उससे मंदित हम जितनी भी वीडियो अप्लोड कर रहे हैं उन सब्सक्राइब को समझना अति आउश्यक है अन् जैसा की आप शोम देखते हैं और हमने भी देखा था कि कुछ लोग यहां तक है कि एक वीडियो के अंतरगर्थ पूरे परश्यमिराजन्तिक मिचारगों को बतला देते हैं तो क्या वही ये बात ठीक है एक पच्सीश मिटग अंतरगर्थ पूरे परश्यमिराजन्तिक एक महान सुधार क्यों थे पहला बिंदु क्या बना रहे हैं हम ज्यामने सासन प्रणाली में सुधार क्रिकत यह वाक्त के लिए है कि कहां की थी विचार इंग्लैन के थे तो इंग्लैन के अंतरगति उन्हों उस समय वास्तरिक रूपी प्रतिक छेटर में सुधार यह आद्यार के लिए तो सासन प्रणाली में सुधार साथ से पहला बिंदुनोड की जेगा शासन प्रणाली में सुधार के बाद किनोंने क्या कहा है यह वास्तविक रूप में जेरेमी बेन्थम ने अपने उप्योगिता वादी सिद्धान्त के आधार पर मैं फिर कह रहा हू चाहे जैरेमें वेंतम एक शुधार की रूप में हो लेकिन इनका जो मूर आधार है वो तो वह एक ही है अधिक्तम लोगों का अधिक्तम सुख इसके आधार करी प्रते छेतर में परिवर्तन की शुधार की बाते करेंगे यह बात आपको ध्यान में रखनेंगे तो यह जो जैरेमें में वेंतंम है सार्शन परणायम सुधार की बात करेंगे तो क्या करें द्यान देंगे कि जैरेमें वेंतं में रास तंतर आल तंतर के इस्थान पर गण तंतर की प्रस्था करते हैं ऐसा क्यों वही ऐसा इसलिए क्यों कि जो उपयोगी ता वाधि विचार धारा का या इनके सिद्धांत का जो मूला धार है वो है अधिक्तम लोगों का अधिक्तम शुख तो ना तो ये राज तंतर में संभव हो है वे राज तंतर में भी संभव नहीं है और अलब तंतर में भी संभव नहीं है और गण तंतर में संभव है कि गण तंतर में वास्तिक रूप में भाई बहुमत का है तो शासन होता है और यहां पर जो भी कानून बनाए जाएंगे व आगे बड़े जैर्यम वेयर्थम्ने सासने प्रणाली के जैतर में अगरी बात बताई है किया सारह भूमिक नयस्क मताधिकार की बात किये है यहां वास्तिक रूप में यह बात अलग है कि कहीं 18 वर्ष की आयू होने पर मत का दिखार दिया जाता है कहीं पर 21 वर्ष की बात की जाती है कि सारभों में व्याष मत अदिकार की विवस्ता की जानी चाहिए अतात्या विशेश करेए बल दे रहे हैं कि सभी को मत दान का अधिकार हो अगले बात क्या कहें यह वासिक संसद वही इसका दात्री क्या होगा है इनका कहना यह है कि जो बेवस्ता पीका है ठीक है पर टेम में उसको संसद करते हैं हमारे बहार के में संसद करते हैं अमेरिका में कोंगरेस करते हैं जापान में लाइट करते हैं लेकिन यह तो इंगलेंट की हैं इंगलेंट की बात कर रहे हैं तो वहां यह कह रहे हैं कि सं सब्सक्राइब कारेकाल एक वर्ष हो ठीक है अब ऐसा इसलिए जिसे की सब्सक्राइब करें कि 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 एक सब्सक्राइब का जैरे में थम सासन प्रणारी के बारे में अगला दूप छौशाई दे रहें कि एक सब्सक्राइब का होने चाहिए यह इसका मतवल क्या क्या रखक हो ब्रॣ्द विवस्तास चांटै कि मर यहаю कि आपक वाधिव्य पाया जाते हैं आप एक सद्रीं रिश्ध रिश्भत पार्ण क्या सब्सक्राइब सैंट में कज़ा रहा है कि यहां पाल रूप में वास्तविक रूप में मतलब कीया हैसे लाड सभा जो है मतंदक देखो बूтоящाइज कि यह पाल्य है इसकोई स्वैफ्त कर दिया चाहिए हम सब्सक्राइब यहां पर यह एक सद्री ववसता पएका में एक सद्रण यह शद्रा ओद ओग मुप्ट में बदान पर बहुत ने उसमें जब मदान होता था तो वह ब्लकुल खुले रूप में होता था हाथ उठा करके उसके पक्षमें मत दिया जाता था ऐसी स्तिम्म में मत आता बहबीत होते तैंडरे रहते थे इसलिए जयरे वेन्थम का कहना है कि गुक मदान होना चाहिए आज देखते हैं कि जैरे में इन्थम के द्वारा जो सजाव दिये गए द्याम दे सबसे पहले तो गंटंतर की बात आती है वास्ति पर लोगतंतरी शासने प्रणालिय कोई विकल्प है नी कर दिखा प्रवाव अगला क्या है कि इस बात को सबी जगे शरुकार नहीं किया रहे कि अगर मौने जगा इसका कारेकार एक वर्शी हो तो आगने किसे शंवाब में लगी रहेंगी कि देशित से संब्दीत नीतिया कहां वाना पाईगी इसलिए इसको शर्कार नहीं कि अगया है अगले बाद कि एक सद्री वस्तापिका ठीक है वहाँ पर आज संस्ति के दो शदन है लेकिन भाई यह बात तो सकते है कि लाड़ सबाब एक मैत्यमीन सदन है उसके पास को शक्त हो जाएं हो बाद करें के लाड़ सवाब के पास सक्तिया नहीं है सब्वार्टों का सुधर्ण किया गए है दूसरा सुधार की बादी क्या है विधी निर्मान के छेटर में सुधार है दूसरे दो नोस्तर करें कि वश्ट्वीत रूप में जैरमी बेंथम के द्वारा जब अपनी महतपूर्ण पुस्ता क्या महत्तव्कुन पुस्ता क्रंशीपल औफ मोरालस एंड लैजिसलेशन क्या यह यह लैजिसलेशन प्रकासी तुही यह पुस्ता क्रकासी दुई इसका क्या होगा विधी, निर्मान और नहतिकता के सिध्धान्त नौट करें विधी, निर्मान और नहतिकता के सिध्धान्त यह भी इनकी महतवकून पुस्तरक है और इसे पहले हमने आपको पिछली वीडियों बताया था कि इनकी जो पहली महतवकून पुस्तरक क्या है सासन पर कुछ विचार फ्रेग्मेंट्स अनर गॉर्मेंट के ध्यान रखेंगे क्या यह दो किताबे होगी सासन पर कुछ विचार और दूसरी क्या है यह विधी निर्मान और नहतिका के सिद्धान तो जैसे ही यह फुस्तक प्रकासित होती है तो भी जैरेम बेंतर ने दो किताबों के नाम याद होगी आपको मैंतरफुन सासन पर कुछ विचार और विधी निर्मान और नहतिका के सिद्धान दो किताबे यह उगन सबसे मैंतरफुन नौट करेंगे और यह उस तक जैसे प्रकासित होती है मतलब इस किताब के माद्यम से कूरी दिन्याओं को पैगाम दिया संदेशन नेजा कि विध्यों को इस प्रकार का होना मतलब यहाँ विशेश कर हम यह कहना चाहेंगे कि जारामि बैंथम में अपनी इस मुष्टक के यprodu產 सबसे पहलें बाद बताई के उस समय में विधियां आस्तु यस्त रूप हुए थी इधर उदस विखली पड़ी थी तो जारेवम में ठम केMore विध्यूं को व्यौस्तृत कर दिया जाना चाहिए यह वीध्यूं को व्यौस्त सहीटा करन नौ ermீ तो जह्य मेन तंपने सहिता करन के उपर विशेश वंद रही हैं और चलता रहें वास्री गूरू प्रांस का-कानि्स आहिक यह कि इसके बाद में विशेश कर जैरमी बेंठम का कहना है कि कि विधिया बनाते समय मतलब जब विधायत कानून बनाए तो उस समय उनके द्वारा यह ध्यान रखा जाना चाहिए कि कानून के विधि के चार उद्धेश्य होते हैं और इन उद्धेश्यों को ध्यान में रखा जाना चाहिए कितने उद्धेश बता रहे हैं हमने पिछली वीडियो आप कोई बाते बताई थी किसने की शुरूप में चार उद्धेश्य के नोट करें आजीवी का पहला दूसरा परियापता तीसरा समानता और चौधा क्या है वही सुरक्षा तो यह कह रहा है कि विधि बनाते समय चारों देश्यों को ध्यान में रख जब विधियों का संग्रह किया कहां रूस जब विधियों का संग्रह किया तो वहाँ मतल Parroted होरा कि वह इनोंने कानों का संग्रह किया मतलब विधियों का सहीता करंग क्या है जो कानू अस्ठेस्ट रूप में विख्रे वे थी इनको इन्हों ने विवस्तित रूप दिया है इससे प्रसन्फ होकर कि अलग जेनलर ने इनको हीरा वेटे किया था यह वात आपको ज्हान में रखनी है इसके बाद में नेशोगी चा इसके साथ में यहां विशेश कर चलते हैं कि यह एक अच्छी विध्री में अच्छे कानून में यह कहते हैं इसमें च्छे रक्षण होने चाहिए पिछली विडियो हमने आपको किसने कि शिविद्यमिवाद बताई थी आज कोने चौकी यहां पर इसके आफस्ता है भई ध्यान दे चार उट्देश्यों वे और च्छे रक्षण बताई हैं इसके अच्छे कानून में च्छे रक्षण ह चाहिए कि उसके कानून में यह च्छे रक्षण होने चाहिए मतलब अच्छा कानून में च्छे के श्या लक्षण मुझूद होंगी उसमें कान कान से हैं नोट करें सबसे पहला है कि वह कानून जनता की आकान चाहूं और विवेक बुद्दे के अनुरूप होना चाहिए पहला लक्षण हो गार दूसरा क्या है कि उन कानून के बारे में जनता को ग्यान होना चाहिए क्या उन कानून के बारे में जंता को ज्यान होना चाहिए एक लक्षन दूसरा लक्षन तीसरा लक्षन क्या है कि वो कानून विरोधा भासीन में हो मतलब उन कानून की तो सब्दाव लिया है उनका जब भार्थ लिया जाए अर्थ लिया जाए तात्प्रे लिया जाए तो वि कि वो कानून विरोधावसी ने हो नोट करें कानून विरोदवासी ने हो सब्सक्राइब कानून सरन हो इस्पस्ट हो सुगोद हो मतलब कानून की सबस्ट हो ना चाहिए ऐसी सब्दालियों होने चाहिए, कि सामानय जंता भी, जंसाधारण भी, उन सब्दालियों को आसानी से सररता से समझ सके, इस तरह की सब्दालियों का प्रयों किया जाना चाहिए अगली जो बात है अगला जो लक्षन है इसका अच्छे कानून का वो क्या है कि कानून व्यभारिक होने चाहिए मतलब कानून ऐसे होने चाहिए जिनको व्यभारिक रूप में भी लागू किया जा सके ऐसा ना हो कि व्यभार उनको लागू कि ना किया जा सके और वही चाता जो इसका लक्षन बताया है दूने अच्छे कानून आगो कै रहा है कि विवेक उरग तरीके से अच्छे तरीके से अच्छी रीती से कानूनों का पालन हो और कानूनों का उलंदोर होने पर दंड की व्यवस्ता होने चाहिए और दर्ण देते सामय किसी भी रूप में पक्षपार नहीं होना चाहिए तो मेरे प्यारी विद्धियातियों यहां जयर्य में बेंठम ने लाख्षण कितने दलता है चैहां अच्छे उद्धियों चैहरे के उपर बन दिया है आर वास्तीर रूप अच्छेतर में पूरी दुनिया है यह हो गई दो बात है चलिए आगे कि नियाए व्यवस्ता में शुदहार अब आफ्च वास्त्वी ग्रूक में जेरमी में तमने उस समय जब देखा तो इनने लूजा riktign can इस देश में नियाय बेचा जाता है और जो इसकी कीमत नहीं चुका सकता वह नियाय से बंचित रहे जाता है यह कूल कोटिशन है इस देश में नियाय बेचा जाता है बहुत महिले दामों में बेचा जाता है जो इसकी कीमत नहीं चुकाता या नहीं चुका सकता वह नियाय से वन्चित रहे जाता है नोट करेंगे अब यहां विशेश कर जयारामी बेंधम का कहना है कि नियाय विरास्ता में सुधार के लिए सबसे पहले तो यह कहने कि जूरी प्रणाली के व्यस्ता की जानी चाहिए इसके बाद हम करें कि जब एक नियाय के दुवारा कोई फैसला सुनाया जाता है तो उसमें एक ही नियायधिस के दुवारा फैसला सुनाया जाए जिससे कि वहां वास्त्विक रूप में उस नियायधिस को उत्रदाई ठराया जा सके यह बात आपको ध्यान में रखनी है होता है उसे की जल्दी से जल्दी हैसला सुनाएं जा सके जैरे वी बेंत हमने श्वाम ने देखा आ está कि ऺभीकवी ऐसा हो जाता है विक्तिकी मृत्व तो तक दिये और उसे नहीं इहीं बाता है इसका मतलब क्या नियाए वियस्ता में कमया नहीं नहीं है या स्विवासता में कमया है इसलिए यहाँ पर यह नया व्रस्तामें सुधारों की बाते कर रहे हैं, इसी के साथ में जैरावी बेंथम ने वकीरों की भी बहुत ज़्यादा आलोचना की, इनका कहना है कि यह वकीर ऐसे होते हैं, जिने शक्त असक्ता क्या ज्यान नहीं होता है, एदूर दरशी होते हैं, वास्तविक रूप में देखा जाए, तो यह साथ में किसी रूप में ध्यान नहीं रखते हैं, यह वर अपने शुवार्थ की बाते करते हैं, कहने का भावारत यह है, कि वास्तविक रूप में इन्होंने कहा है, कि वकीर केवर अपने सुवार्थ का ध्यान नहीं रखते है सामाजी कितका ध्यान नहीं रखते हैं इस आदाहर पर भी इन्होंने वकिनों की भी आलोजना की है तो इस आदाहर पर आप ये समझेंगे क्या कि जैर्यमी मेन्थम ने नियाय व्यवस्ता में भी सुधारती बाते की हैं अगर आज हम देखते हैं तो वास्त्रीक रूप में नियाय पालिकाओं के उपर कितना कारी वहार है कि काफी समय हो जाता है तब तक भी वास्त्रीक रूप में फैसला नहीं सुनाया जाता है है इसलिए आज भी का जा सकता है कि नया विवस्ता में किसे निकिसी रूप में विलम होता ही रहता है तौछ जहरे में तमका कहना है कि विवस्ता ऐसी की जाए जिससे की जल्दी से जल्दी फैसला सुनाया जासे की साथ ने प्यारिक धिया तो यह वाद के आपको ज्यान में रखनी है कि इन्हों ने जूरी परनालिका भी समर्थन किया था अगली बात क्या है वही कि दंडक व्यवस्ता एम्ड जेल सभार दोबते हैं डंड व्यवस्ता वेहां दो मतले इन नुद्ट की बारे भी सुदार की जायं चलिए अ और सबसे पहले तो यहां जेहरे में युन पका कहना है कि दंड्ड़ देते समय जो एक्जाम की द्रश्टी से बहुत महत्यपनों बाती बता लोगे काफी लंबा है वैसी दंड देते समय चार बातों को ध्यान में रखना चाहिए मतलब जहरे में अधम का कहना है कि एक अपराधि के द्वारा जब कोई अपराध किया जाता है तो उसे दंड देते सबसुती समय है चार बातों को घआखना चाहिए फिक जो चार बातेगेカンタ क्कूर कि नोट करेंगे किस प्रकार का है किन परिश्टियों में किया गया अपराध की परिषतिया क्या है वान हो में देना चाहरा है एक भूखा व्यक्ति एक रोटी चुरा लेता है अपनी भूख को सांथ करने के लिए और एक व्यक्ति के दवारा बिना किसी विवस्ता के भी कि बैंक से जोरी की जाती है तो क्या ऐसी सत्ति में इनकी परिष्टेश अलग नहीं है वो का व्यक्ति क्या करेगा अपनी वो को सांथ करने के लिए उसने रोटी चुरा ली तो क्या बहुत बड़ा अपराद कर दिया नहीं जबकि वहां बैंके में ड़केती की जा ली है कि उनकी आदग बन चुकी है कि परस्तियां अलग है इसकी परस्तियां अलग हैं तो आपाराद किस प्रकार का है चोटा बड़ा परसितियां कैशी है अपराद करने वाले का अपराद करने वाले का और अपराद से किसको हानी हुई है इन चारू बातों को ध्यान में रखते वे अपराद को धंड दिया जाना चाहिए इसनिके यह बात जैरा में बेंथम ने बात की है तो यह बात विशेश आपको ध्यान में रखनी है ठीक है अब दूसरी बात आते जेल शुदार जैरामी बेंथम ने वास्तविक रूप में जेल व्यवस्ता में शुदार के लिए योजना दी है क्या है पयलोग पीकन योजना ढवाय पयलोग टीकन योजना क्या है जैराम नंतम के पहला है मतलब जेर क्या जेर कारागार जो कारागार है उसका जो वहमन है कारागार की इमारते आर्ध आधा आर्ध चंद्राकार मतलब जो आपने देखा हो ना आधा चंद्रमा क्या आधा चंद्रमा जो होता है उसकी तरफ सक्केत है कि जो उनकी वारते हैं वो अर्ध चंद्राकार होनी चाहिए जैसे हम कहें यह अब इसको अपन इस तरी के सकते हैं यह अर्ध चंद्राकार होगा है यह अर्ध चंद्राक जेलर होता है उस जेलर की बैठने के व्यूस्ता की जाएगी जिससे की वह है कि अपराधियों की गति विद्यों को देख सके और उने गति विद्यों की अनुप जेलर ये देखेगा कि कि इस अनुपात में सुधार हो रहा है कि यहां अपने उप्युक्तवारी सि के अपरादी अथारत से दुखी प्राप्ति हो बैजörtंग का है कि विवस्ता यह हो कि शुक्की प्राप्ती हो इसलिए लिए का कहना है कि वहां अपरादीों के लिए इस डाए जिस से कि अपरादियों की गति वीदियों में सुधार हो इस सुधार के अनुरूपी इनों अधचंद्राकार जील की विवस्ता किया है जिससे की जेल हो उनकी गति वीदियों को देख सेके मैं को नहीं कह रहा हूं जैरा में बैन्तम का अपदेश यह नहीं है कि अपराधियों को बहुत भारी भर कम दंड दिया जाए लौ इनका कहना है कि बहुत ज्यादा दंड देने से तो भही उसको दुभू की प्राप्ति होती है और इनका कहना है अधिक्तम लोगों पाधिक्तम शुख तो यह तो मूल किया जाता है तो यहां एक्जाम यह बात पूछ ली जाती है कि पैनोप्तिकन योजना निम्न मेंसे कि शुटवान के दवारा दी गई है तो आप आंसवर क्या होगा जैरमी बेंधम के दवारा फिर अगला प्रस्ण में रहा है कि जेल की इमारतों क्या जेल की इमारते अर् पूछा जा सकता है वैसे तो यहां प्रताइक बिंदों के अंद्रागत कितने ही प्रशन बन रहे हैं यह बात आपको जांगे रखने हैं हमारा अप्देश है यहां प्रशन बना करके और ऑब्जेक्टिव टाइप में चार विकल्ब देकर कि यह बताना नहीं है हमारा कि य जिसके रहा हम इन विचार को तरीके समझाएं जिसे कि किसी भी रूप में आपसे एक जम क्रिश्म को चजाए तो आप तरीके से आउस्वार दे देंगे अगला क्या है वही पांच बाद या ख्या करिंदू शिच्छा ही हो जना अब देखो इनका कहना है कि समाज में वस्त वास्त्विक रूप में दिशुदाहार करना हो प्रोरिस के लिए सबसे अथ्र साथ है शिच्छा यस प्राचीन समय से ही चाहे प्लेटों की बात करें अरस्तु की बात करें इन सबने शिच्छा के उपर सबसे ज्यादा बल दिया है और हम श्वाम भी कह रहे हैं कि यदि व समय किशी बेत्यैन करना तो समसे जाधा आप चुसक्र देना चाहिएत शक्षयता को कशिच्छा को उपर क्या करता है कि सिच्छा के मात दम से किसी बीकित गया स्जेक होजना के बारे में क्या बाते कह रहे हैं। यहां यह इसकर दो फिरकार की शिक्षा की बात करें और और या इस और दूसरा क्या कैसे मत्यमों और उच्रुआकर के बंचों के दिक शेशों बतला अपनी शिक्षा है वजना में यह दो प्रकार शिक्षा की बात कर रहें है रहें पहला बिंदु क्या बनेंगे गरीब बच्चु और अनांत बच्चु के लिए शिक्षा क्या करें कि उनको चरिक्तर से सम्मधिन शिख्षा दी जानी चाहिए कि इनकों चरिक्तर से सम्मद्री सिख्षा दी जानी चाहिए अगले बात क्या करें कि कला और कोसर शिखाना चाहिए जिससे कि यह अपनी आजीविका चला सकें कि इनके बोधिक विकास की भी शिक्षा दी जानी चाहिए कि गई बच्चूर आनात बच्चूर के शिख्षा करें जहरे में तंप अ city चैने चाहिए वां ब्लाकरोशाया जाने चाहिए कि जिससे की यह अपनी आज्ठे ऍाकफ़िश्रा शक्रत हुआ और फिर क्विक विकास की भी क्षिए दी ओ करें जो गड़ीब करें दो सबस्केंहेंट इसक्रक्षा नीम्स्पारित तो यह थो गलीब बच Mills rep meth बथिंदे दूसरे शिच्षा क्या है? दूसरे किसके लिए मत्धम और उच्वारव के बच्चों के लिए कैसे शिच्चा हो? इसके बारे जैरवे मेरिनतम क्या करें और इनको केवल इनको केवल बोधिक शिक्षा दी जानी चाहिए क्या इनको केवल बोधिक शिक्षा दी जानी चाहिए धार्मिक या नैतिक शिक्षा नहीं दी जानी चाहिए ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी क्या रहा हूं इनको के और बोदे शिख्षा दी जाहिए धाल्यों को नहीं चाहिए यह जेरमी बेंथम, जो शिख्षय योजना की बाद कर रही है, इसको दो भागों में बाढ रहे हैं, आप इसी के साथ में बहुत महत्वपन बाद बतानी जा रहा हुँ, जेरमी बेंथम ने मॉनीटर उसमें जो सबसे इंडिलिजेंट विद्धियारती होता है सबसे विद्धिवान जो बच्चा होता है अपने से निचली कक्ष्याओं को पढ़ाता है तीक है यही क्या है मौनिटर पद्धती है तो जैरेमी में धमने भी अपनी शिच्छा सुदाहार के अंतरगत या शिच्छ से जैरेमी में धमने मौनिटर पत्ती के समर्त्त थे मतलड़ से मौनिटर पत्ति का समर्थन किया था यहां पर लिए एक्जामने किसी निकीषित रुपेप्रेसंथ कूंचल बिहाता है कि क्या चार कि विद्ध्वाने को नाम दे की जाएंगे आपको कि जैरेमी बेन्थम नहीं सारवय प्रथम जनसाधारण की शिख्या पर जोड दिया और रज्य द्वारा ये शिख्या देने की बात कहीं है है आझ वास्तोरी रूप में संपुर्ण में इसके रूप में इसको अपना जाता है विश्यष के भारत में कि बात्तों को अपना यह जैसे नहीं तो क्या हमारी बात्म की साही कि यह जोड गया है तो क्या आपको जहानगे लखेंगी तो आपसे यह एक्जाम उसरे रहा सकता है कि निमने में से किस पश्मी राजितिक विचारत के दोरा शाहरा प्रत्कम जाम थारनपी शिच्छा पर जोर दिया गया तो इसके दोरा जैर्यम बेंधम के दोरा ठीक है और इसे के साथ में लुका है कि ये शिच्छा राज्जी के द्वारत दी जाने चाहिए अब आप इस आधार के लिए कह सकते हैं कि इसका भारत के उपर करवाव पढ़ा है यह वाकि आपको ध्यान में रखनी है यह हो गया भी आपका शिच्छा यह ना या सिच्छा में किन और अंतिम व्याथ्ख्या का जो बिंदू होगा वह आर्थिकविचार आप यहां क्या है आडम स्मित को और है एडम इसमित का जैरे मेंधम अन्याई था इनकी जातर बातों को मैंधम ने सिवकार किया था पर इसका मतलब नहीं कि सब को सिवकार के लिए कुछ बातों का यहां कोई ज्यादा आफशक्ता नहीं है हमें तो सिर्फ देखना यह है कि आर्थिक जगत में भी उन्होंने क्या कुछ सुझाव दिये थे तो यहां जो मूल बात आ रही हुए है कि जैरे में बेंधम ने यह कहा है क्या कहा है एडम इसमित की बात का समर्थन करते हुए इसका एडम इसमित जो कि अर्थसास्त्री के ए करें कि सरकार पूंजायों करें जैरे मेंधम करना नियम में या था समभा कं से कम अस्तध्च्छेव करना चाहिए चाहिए कि मोघे लिबिटा क्या में अरथिक गतिवजी के जितना संभाभ हो सके हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए मतलब आर्थिक गत्री विद्यू से सरकार को दूरी बना के रहा है कम से कम अतियास्ष को अस्तक्षेप किया जाए बाटी अनाफसच रूप में ना किया जाए यह एडम इस्वित कहरे हैं और इसी बात का समर्थन किसमी जैरेमी बेंथमी किय रेता है अर्थां आती वीडियों में कम से कम हस्तक्षर करें ओजार विक्द करें की विचार दार्वादी विचा दारा और वेख्ट एट उठीवादार्वादी विचार दार वॉडि यह winners e ntham का कहीना है कि ये करें यि बाद से शाहर दार्ष क्रें यह Titans ये अबाद, कि आ प्या प्यार का समर्थक थे कां जैरें बेंथा बॉइ इनका कहना है कि आपयार के ओपर किसी दुरूपि को प्रतिभ fry रोबन नहीं होना चांए क्या बोए प्रतिवंध नहीं होना आए अगरी वाक्त सब्सक्राइब कर दो अलग कर दो आजाद कर दो कि वह संपत्य का कोई श्रोत नहीं है इसलिए अगली बात के आगे सब्सक्राइब को जरा दुख्य नहीं होगा तो इसका व्याइन कोई म इन सब बातुं की आधार पर यह कहा जा सकता है कि जेरमी बेन्थम मोलिक राजनितिक दार्षनिक नहीं थे बल्कि यह एक महान समाद सुधारक थे प्लीज हमारे यूटूब चैनल को सबस्क्राइब अबश्य कीजिएगा इसे के साथ में हमारी वीडियो को नाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा थेंक्यू अधिमू अधिमूच